हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh ji sir classes से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम msc final, जिसके अंदर हमारे पास ऑप्शनल पेपर है continuum mechanics, और आज इसके अंदर हमारे पास यूनिट फर्स्ट में lectures नंबर वन है। ठीक है, हर बार की तरह इस पेपर को स्टार्ट करें इससे पहले इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी ले लेते हैं कि continuum mechanics में आखिर हम क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले नॉर्मल हेडिंग डालिए कि आप msc final maths के students हैं। ठीक है, इसके अंदर हमारे पास पेपर का नाम कौन सा रहने वाला है एग्जाम में, continuum mechanics. ठीक है भाई, पेपर का नाम रहने वाला है continuum mechanics और ये हमारे पास ऑप्शनल पेपर है। ठीक है, ये हमारे पास ऑप्शनल पेपर है। अब हम जो बात कर रहे हैं कि हमारे पास continuum mechanics जो सिलेबस पढ़ रहे हैं ये कौन कौन सी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है, तो आप हर बार की तरह वही पांच यूनिवर्सिटीज़ का नाम देख पा रहे हैं। इन फ्यूचर और यूनिवर्सिटियां ऐड होने वाली हैं। ठीक है, तो अगर आपका सिलेबस इन पांच यूनिवर्सिटी से, चाहे आप सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हो चाहे आप एनुअली साल में एक बार एग्जाम लगती हो, दोनों ही प्रकार के स्टूडेंट्स के लिए हमारे पास ये क्लासेस रहने वाली हैं। ओके भाई, तो अब देखो हमारे पास वो students रेगुलर हो या वो प्राइवेट हो या वह अपने आप को नॉन कॉलेजिएट कैंडिडेट बोलता हो, दोनों ही प्रकार के स्टूडेंट्स के लिए सेम सिलेबस है, सेम एग्जाम पैटर्न है, सेम मार्किंग सिस्टम है और सेम डे ही एग्जाम होगी। यानी रेगुलर में और प्राइवेट में कोई खास फर्क ही नहीं है, केवल डिग्री में रेगुलर और प्राइवेट ही लिखा आएगा। अब हम जो स्टार्ट कर रहे हैं आज यूनिट फर्स्ट, इसका ऑफिशियली सिलेबस क्या है ये आप इस वक्त स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। ऑफिशियली सिलेबस में है हमारे पास Cartesian tensor, index notations and transformations, law of Cartesian tensor, addition, subtractions and multiplications of Cartesian tensor, gradient of a scalar function, divergence of a vector function and curl of a vector function using the index notation, epsla delta identity, conservative vector field and concept of scalar potential functions, Stokes Gauss and Green theorem, Stokes Gauss and Green theorem. तो ये आपने अभी जो देखा ये हमारे पास ऑफिशियली सिलेबस था। ठीक है, अब ये सिलेबस हमारे पास बुक के अंदर कहाँ है, अब ये हमारे पास सिलेबस बुक के अंदर कहाँ है, कौन सी हम बुक रखने वाले हैं, है ना भाई, कौन सी हम बुक रखने वाले हैं। तो आप हेडिंग डालोगे continuum mechanics. अब आप हेडिंग डालोगे हमारे पास continuum mechanics और बुक कौन सा है आप देख सकते हैं हमारे पास स्क्रीन के ऊपर नवकार पब्लिकेशंस की बुक है। ठीक है भाई, आप देख सकते हैं ये हमारे पास नवकार पब्लिकेशंस या डॉक्टर के डी शर्मा की ये बुक है, एडवांस continuum mechanics नाम से ये दिया हुआ है। ठीक है भाई, ये एडवांस continuum mechanics नाम से हमें दिया हुआ है। इसकी जेपीएच की बुक नहीं आती है भाई, कहीं आप जेपीएच की बुक लाने चले जाओ, इसकी आती, इसकी कोई राइटिंग नहीं है। केवल और केवल तो हमारे पास दूसरी प्राथमिकता कौन सी वाली बुक को देंगे, नवकार पब्लिकेशन को देंगे। जैसे आपने देखा होगा हमने मैथमेटिकल प्रोग्रामिंग भी नवकार पब्लिकेशन डॉक्टर गोखरू सर की किया था। इसी प्रकार हमारे पास ये वाला रहने वाला है। अगर आपके पास बुक नहीं है तो कोई बात नहीं, अपन काम चला लेंगे, बस आप साथ साथ लिखते रहिएगा। ठीक है भाई, अब आप साथ साथ लिखते रहिएगा। तो ये हमारे पास बुक की प्रोसेस है। बुक में हमारे पास अभी आपने जो देखा इसकी चैप्टर वन टू एंड वन और टू ही है शायद सिलेबस में, पर कोई नहीं, अपन तो यहाँ से करेंगे। तो सबसे पहले पहले आप हेडिंग डालोगे कि हमारे पास continuum mechanics, continuum mechanics हमारे पास क्या होती है। ठीक है भाई, continuum mechanics हमारे पास क्या होती है, इससे पहले हेडिंग डालें तो आप लिखिए MSc final optional paper continuum mechanics unit first का लेक्चर वन है वो हमारे पास यहाँ से शुरुआत होता है। ठीक है भाई, यूनिट फर्स्ट का जो लेक्चर वन है वो हमारे पास यहाँ से शुरुआत होता है। अब देखिए नाम से ही स्पष्ट है, कंटिनम और मैकेनिक्स, कंटिनम और मैकेनिक्स। मैकेनिक्स जैसे आपको देख के लग रहा है कि आप एमएससी प्रीवियस में पढ़ के आए थे, dynamics of a rigid body है ना भाई, दो बुक चलती थी वहाँ, dynamics of a rigid body और हाइड्रोडायनेमिक्स की, hydrodynamics on a ideal fluid. ठीक है, तो मैकेनिक्स हमारे पास ऐसे चलती थी, एक डायनेमिक की बुक है, एक हाइड्रोडायनेमिक की बुक है। अगर कंटिन्यूम मतलब कंटिन्यू, मतलब मार्कर अपना उठना नहीं चाहिए, आपका पेन एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर उठना नहीं चाहिए। हिंदी में बात करें तो सांतत्य मान लो आप एक बार, ठीक है। और मैकेनिक्स को बोलते हैं यांत्रिकी, बट हिंदी में हमारा यहाँ कोई रोल नहीं है। ओके, तो एक बार देखने पर ऐसा लग रहा है कि मैकेनिक्स कहीं ना कहीं डायनेमिक्स हाइड्रोडायनेमिक्स ही आएगी, जबकि ऐसा कुछ नहीं है और ना ही हमारे पास इस कंटेनम का मीन्स सांतत्य रहने वाला है। ठीक है, हिंदी में इसे सांतत्य बोलेंगे, बट यहाँ अपन कुछ दूसरी लैंग्वेज का ही इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम continuum mechanics स्टार्ट करें, समझिएगा इसे। ये पेपर कहने के लिए तो हार्ड है, बट इतना भी हार्ड नहीं है, और इजी भी है और इतना इजी भी नहीं है। इसका मुख्य कारण है पहली नज़र में ये कम समझ में आएगा। यस, पहली पहली नज़र नहीं होती, जैसे किसी क्वेश्चन के ऊपर आपने डाला और लगा कि हाँ ये हमसे हो जाएगा, तो पहली नज़र में ये थोड़ा कम समझ में आएगा। फिर इसे हम सावधानी पूर्वक देखेंगे तो ये हमारे पास बहुत ही इजी रहने वाला है। समझिएगा बात को, मतलब फर्स्ट इंप्रेशन इसका अच्छा नहीं रहेगा या आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस इसका अच्छा नहीं रहेगा, बट दूसरी बार अगर हम सावधानी पूर्वक देखेंगे, इसको आगे हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे, सावधानी पूर्वक देखेंगे तो continuum mechanics हमारे पास बहुत ही ईजी पेपर है, अगर हम सही प्रोसेस और सही शब्दों का तालमेल अच्छे से बिठा लें तो।
ठीक है, तो सबसे पहले continuum mechanics क्या होती है, ये एक एटीट्यूड वाला पेपर है, ये अपने आप में रिच फील करवाएगा आपको कि हाँ देखिए आप एमएससी कर रहे हैं और मैं हूँ continuum mechanics. ओके, तो सबसे पहले लिखिए कि हम क्या करने वाले हैं इस पेपर के अंदर। तो इस पेपर का जो उद्देश्य है वो लिखिए आप पहले कि continuum mechanics, continuum mechanics starting में आपकी बुक के पहले ही पहले चैप्टर की पहली ही पहली लाइन है कि continuum mechanics deal with physical quantity, deals with physical quantity, ठीक है भाई, deals with physical quantity, deals with physical quantity which is independent of, which is independent of, which is independent, which is independent, जो निर्भर नहीं करती है any particular of any particular coordinate of any particular, any particular coordinate, any particular coordinate systems which are used, system which are used to describe them, which are used, which are used to describe them, ऐसे करो which are used to describe, describe them। ठीक है, ये स्टार्टिंग स्टार्टिंग की तीन लाइनें हैं जो हमारे पास से इसका मुख्य उद्देश्य बताने जा रही हैं, जो हमारे पास इसका मुख्य उद्देश्य बताने जा रही हैं। और ये सारे शब्द हमने इंग्लिश के हार्ड हार्ड वर्ड्स लिखे हैं या इनका मीनिंग से अपने आप में रिच फील करवाने वाले शब्द हैं। जैसे फिजिकल क्वांटिटी, जो आप फिजिकली मतलब जो अपन आंखों से देख सकते हैं, फिजिकली क्वांटिटी जैसे किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ क्या होगी, उसका वॉल्यूम क्या है, हाइट क्या है, टाइम क्या है, टेम्परेचर क्या है, ऐसी चीज़ें हमारे पास ही फिजिकल क्वांटिटीज के अंदर आ जाते हैं। जैसे किसी जैसे मार्कर का मास क्या है, है ना, ये सब चीज़ें हमारे पास फिजिकल क्वांटिटी में आती हैं। तो ये continuum mechanics डील करेगी, मतलब हम पढ़ेंगे फिजिकल क्वांटिटी से related which is independent of any particular coordinate systems, किसी दूसरे पार्टिकुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के ऊपर ये इंडिपेंडेंट हो, जो यूज की जाए which are use to describe them, जिसका हमारे यहाँ वर्णन किया गया है। तो आपको स्टार्टिंग में बस तीन ही लाइन लिखनी है। जब भी आप पेपर की शुरुआत करें continuum mechanics से, एक दो बार इसे पढ़िए, धीरे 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 ये शब्द आपको लगेंगे कि ये बहुत ही गहरे वर्ड हैं, हर एक शब्द का यहाँ गहराई तक हमें चलने वाले हैं। ठीक है, बट ये तो हमारे पास लैंग्वेज में होगी, इस पेपर का उद्देश्य क्या है। अब हम मैथ्स से एमएससी कर रहे हैं तो इसका मैथमेटिकली यूज देखेंगे। तो आप लिखिए मैथमेटिकली, ठीक है, अब हम इसको गणितीय भाषा में परिभाषित करेंगे। ये quantities, these quantities, these quantity, ठीक है, अब हम मैथमेटिकली देखेंगे, these quantities are referred by tensor, are refer, are refer, are referred by tensors, ठीक है, आर रेफर्ड बाय टेंसर। अब हम क्या करेंगे, मैथमेटिकली ये जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज हैं, ध्यान देना, मैथमेटिकली जितनी भी फिजिकली क्वांटिटीज हैं इन सभी को हम रेफर करेंगे बाय टेंसर, बाय टेंसर्स, ठीक है। अब टेंसर हमारे पास क्या होता है, हम ऐसा मानते हुए चलेंगे कि आपका काफी हद तक टेंसर है वो सीखा हुआ है एमएससी प्रीवियस के अंदर। पेपर अगर आपको पता ही होगा, फोर्थ पेपर होता था डीजी एंड टीए, जहां नाम से ही स्पष्ट है टेंसर्स एनालिसिस हम वहां करते थे, जिसके अंदर हमारे पास क्रिस्टोफोल सिंबल है, फर्स्ट काइंड है, क्रिस्टोफोल सिंबल का सेकंड काइंड है, कहीं ऐसे आ जाता था आई जे के, कहीं हमारे पास ऐसे आ जाता था आई जे के, ए की पावर आई कॉन्ट्रा वेरिएंट है कि को वेरिएंट है कि क्रोनिकर डेल्टा है या मिक्स टेंसर है, ऐसे हमें नहीं पता है पीछे का, कोई बात नहीं, हम धीरे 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 एक एक दो दो सिंबल सीखते चलेंगे और साथ साथ में पीछे का यादें दिलाता रहूंगा। बहुत ही रियर केसेस में हम इनको ऐसे यूज में लेंगे, ए की पावर आई, ए की पावर जे, कोवेरिएंट है या कॉन्ट्रा, ये कोवेरिएंट माना जाएगा फर्स्ट ऑर्डर का, ये कॉन्ट्रा वेरिएंट माना जाएगा फर्स्ट ऑर्डर का, ये सेकंड ऑर्डर का, ये सेकंड ऑर्डर का, ये क्रोनिकर डेल्टा है, इसकी वैल्यू वन भी होती है अगर आई और जे बराबर होता है, जीरो होती है जब आई और जे बराबर नहीं होता है। फिर हमारे पास मिक्स टेंसेस वगैरह क्या थे, तो ये हम धीरे धीरे जहां जहां टेंसर्स काम आएगा हम पीछे का आपको समझा देंगे, कोई दिक्कत नहीं आने देंगे। तो आप एक बार मजे से पढ़िए इसे कि हमारे पास जो continuum mechanics डील करती है फिजिकल क्वांटिटीज की, जो हम बातें करेंगे उन फिजिकल क्वांटिटीज को हम किससे में रेफर कर लेंगे भाई, टेंसर्स में रेफर कर लेंगे। So by physical law of, so लिखिए इसके आगे ही सो फिजिकल, क्योंकि क्वांटिटी अगर फिजिकल है तो लॉ भी कौन सा लेंगे, physical law of continuum mechanics, physical law of continuum, physical law of continuum mechanics. So physical law of continuum mechanics are express by, are express by, are express by tensor equations, tensor equations के रूप में ये हमारे पास इधर दौड़ेंगी।
ठीक है, टेंसर्स इक्वेशंस के रूप में ये हमारे पास यहाँ एक्सप्रेस होंगी या व्यक्त होंगी या वर्णन होगा। एक्सप्रेस लिखो या इसे ऐसे लिखो, डिस्क्राइब लिखो या कुछ और लिखो। ठीक है, तो ये हमारे पास ही एक वर्ड्स है कि आखिर continuum mechanics हमारे पास क्या कहने वाली है। चिंता मत करो, एक बार कुछ देर झेलिए इन शब्दों को, उसके बाद धीरे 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 इनका गहराई से मतलब समझ में आता चलेगा और हम स्टेप बाय स्टेप या टॉपिक बाय टॉपिक आगे बढ़ते चलेंगे और continuum mechanics हमारे पास काफ़ी हद तक ईजी हो जाएगी। ठीक है, बस पहली नज़र में थोड़ा हार्ड प्रतीत होगा, बट इसे हम सावधानी पूर्वक समझेंगे तो ऐसा इसमें कोई इश्यू नहीं है कि आपके समझ में ना आएगा। ओके, तो हमने लिखा कि continuum mechanics deal with physical quantity. Physical quantities भौतिक रूप से जो आप क्वांटिटी देख सकते हो, जैसे ये मार्कर है, इसका मास है, लेंथ है, कितनी इसकी हाइट है, इसका वॉल्यूम कितना है, किस टेम्परेचर के ऊपर ये रखा हुआ है, ये सब छोटी छोटी बातें हमारे पास फिजिकल क्वांटिटी के अंदर आती हैं। विच इज इंडिपेंडेंट ऑफ, जो निर्भर नहीं है, any particular coordinate systems which are used to describe them. कोई दूसरे पर्टिकुलर सिस्टम्स के ऊपर ये डिपेंड नहीं है, ये अपनी जगह है, इसकी जो फिजिकल क्वांटिटी है वो है। ऐसा नहीं है कि दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में, यानी इस पोजीशन से मानो ए पोजीशन से हम बी पोजीशन पे ले गए तो इसका मास लेंथ चेंज हो जाए, ऐसा ये हमारे पास इंडिपेंडेंट है। ठीक है, अब ये बात तो हो गई हमारे पास लैंग्वेज के अंदर कि continuum mechanics आखिर हमारे पास ही क्या होती है। अब इसको हम गणितीय भाषा में लिखेंगे तो हमने लिख लिया mathematically these quantities refer by tensor. आप समझिए ये फिजिकल क्वांटिटीज है, इसको मैथमेटिक्स में लिखते वक्त हम टेंसर की परिभाषा के रूप में लिखेंगे। तो हमने लिख दिया मैथमेटिकली, ऐसे लगा दो in mathematically, in mathematically these quantities are refer by tensor. So physical law of continuum mechanics are express by tensor equation. मतलब टेंसर में लिखेंगे तो ये हमारे पास किस में चला जाएगा, इसके जो continuum mechanics के भौतिक नियम है या फिजिकल लॉ है वो किस में चले जाएंगे, टेंसर इक्वेशंस के रूप में लिखेंगे। तो हमारे पास एक शब्द का बहुत ज्यादा गहराई से रोल आ रहा है, टेंसर्स। ठीक है, अब आप नोट लगा के लिखिए, जनरली हमारे पास दो चीजें होती हैं, स्केलर और वेक्टर, है ना भाई, अदिश राशि और सदिश राशि। पूरा लिख लो, चलो अब इंग्लिश में बोलेंगे हम इसको, स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, है ना भाई, scalar quantity and vector quantity. जब जब हमारे पास स्केलर क्वांटिटीज आ जाएगी तो हम बोलेंगे ये टेंसर है, ये हमारे पास टेंसर है ऑफ ए जीरो ऑर्डर का, ऑफ जीरो ऑर्डर का। ध्यान दीजिएगा, हमारे पास टेंसर तो है ही, फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो हमारे पास टेंसर हैं, भले ही वो अदिश राशि हो भले ही वो सदिश राशि हो। समझिएगा, फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो हमारे पास से भले ही वो स्केलर क्वांटिटीज हो भले ही वो वेक्टर क्वांटिटीज हो, टेंसर तो हमारे पास हैं ही हैं, टेंसर तो हमारे पास है ही है। अब स्केलर क्वांटिटीज की कोई डायरेक्शन नहीं होती, इसका मतलब उसका कोई ऑर्डर नहीं है या जीरो ऑर्डर है। वेक्टर में कम से कम एक डायरेक्शन का रोल रहेगा, तो हम बोलेंगे tensors of a first order, tensors of a first order, tensors of a first order. ठीक है, तो आप इसके नीचे सिंपल भाषा में नोट लगा के लिख सकते हैं कि स्केलर्स क्वांटिटीज होती हैं टेंसर्स ऑफ जीरो ऑर्डर और वेक्टर क्वांटिटी होती हैं हमारे पास tensors of a first order. ठीक है, तो बस स्टार्टिंग में कुछ चंद लाइनें जो इस पेपर की शुरुआत करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि आगे चल के हम कौन-कौन से वर्ड काम में लेंगे। तो एक ही वर्ड काम में आएगा बार बार, टेंसर और टेंसर। अगर हमारे पास स्केलर क्वांटिटीज हैं टेंसर्स ऑफ ऑर्डर जीरो या जीरो ऑर्डर, अगर हमारे पास वेक्टर है तो उसकी डायरेक्शन है तो उसका मतलब कम से कम इसे टेंसर्स ऑफ फर्स्ट ऑर्डर है। हायर ऑर्डर में होगा उसका हम जहां जरूरत होगी वहां देखेंगे। एक बार आप बेसिक मान के चलिए, वेक्टर क्वांटिटीज होती हैं वो जनरली या आमतौर पे टेंसर्स ऑफ फर्स्ट ऑर्डर होती है। तो ये हमारे पास इसके बारे में एक छोटा सा ब्रीफिंग नोट है जिससे आप continuum mechanics को एक नज़र में देख सकते हैं। ठीक है, तो क्या कहना चाह रही है हमारे पास सीधे सीधे शब्दों में अगर मैं इसका कंक्लूजन निकालूं यहाँ तक का पढ़ाए हुए का, तो मान के चलिए कि हमारे पास ये, ये मानो एक ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर कुछ फिजिकल क्वांटिटीज हैं और ये मेरे यहाँ एक सिस्टम के ऊपर रखा हुआ है। ठीक है, अब इसकी जो भी फिजिकल क्वांटिटीज है, मान लो ये मूव होके दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में आ गया है। अब इसकी फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए अदर अन्य पार्टिकुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम्स के लिए जो इसको यूज किया, विच इज डिस्क्राइब देम किया गया है। अब ये तो हो गई प्रॉपर लैंग्वेज। अब मैथमेटिक्स की परिभाषा में हम क्या बोलेंगे कि जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज हैं इनको आप टेंसर बोलो। तो law, physical law of continuum mechanics क्या हो जाएगा, इसको हम टेंसर इक्वेशंस के रूप में लिखेंगे। अब आमतौर पे क्वांटिटी दो प्रकार की होती है, स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर क्वांटिटी को हम मानेंगे तो टेंसर ही, मानेंगे तो टेंसर ही, बट स्केलर क्वांटिटी को हम दे देंगे टेंसर्स ऑफ ऑर्डर जीरो एंड इस वेक्टर क्वांटिटीज को हम दे देंगे टेंसर्स ऑफ ऑर्डर फर्स्ट। इसको क्या दे देंगे, वेक्टर क्वांटिटीज को टेंसर्स ऑफ ऑर्डर फर्स्ट। तो यहां तक का हमारे पास सबसे छोटे से छोटी लैंग्वेज है, इससे कम में इस लैंग्वेज को हम नहीं लिख सकते। यहां से ये पर्याप्त शब्द हैं जो हमें समझने का, समझना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ मेन मोटिव यही है, ये जो फिजिकल क्वांटिटीज है इसको हम टेंसर के रूप में पढ़ेंगे। स्केलर होगी तो वो टेंसर ऑफ ऑर्डर जीरो और वेक्टर होगी तो वो टेंसर ऑफ ऑर्डर फर्स्ट। ठीक है, जैसे वेक्टर में क्या आती है, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, इसके अंदर डिस्प्लेसमेंट और लेंथ आ जाती है ना। डिस्प्लेसमेंट स्केलर होती है और वेलोसिटी और ये वेक्टर होती है। तो हमारे पास यहाँ तक के लिए एक बार continuum mechanics थे कुछ शब्द लिखे हैं, उम्मीद है ठीक ठीक इनको पढ़ना आया होगा या इनका मीन्स समझने की कोशिश किया होगा। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, पहली नज़र में continuum mechanics समझ में नहीं आएगी। ठीक है, इसे हम ध्यानपूर्वक या सावधानी पूर्वक इसका एनालिसिस करेंगे तो इसमें कुछ बचेगा भी नहीं। ठीक है, इसके अंदर हमारे पास कुछ ही बचेगा भी नहीं। इसको हम पहले एक टॉपिक से समझते हैं, फिर एक सिंपल सा एक छोटा सा एग्जाम्पल याद रखेंगे ताकि आप continuum mechanics को अच्छे से फील कर सको। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास continuum mechanics से रिलेटेड कुछ कुछ बेसिक बातें हमें लिखनी थी। ये हमारे पास continuum mechanics से रिलेटेड हमें कुछ कुछ बातें लिखनी थी। अब हम इसका पहला ही पहला टॉपिक लिखेंगे, जो हमारे पास छोटे छोटे टॉपिक हैं, कुछ बेसिक्स जानकारी सीखेंगे और देखते ही देखते हमारा बड़ा टॉपिक आ जाएगा। तो पहला ही पहला हेडिंग लगाइए, इंडेक्स नोटेशन। इंडेक्स नोटेशन, ये शायद आपका Syllabus का भी पहला ही पहला टॉपिक है। ये हमारे पास Syllabus का भी पहला ही पहला टॉपिक है हमारे पास ही। देखो सबसे पहले समझाएंगे, चलो एक बार, Cartesian tensors, index notations of vectors, index notations of vectors, index notations of vectors. समझिएगा इस बात को, हमारे पास टॉपिक है index notations of a vector, index notations of a vectors. ठीक है, नाम से ही स्पष्ट है, हमारे पास ही ये जो वेक्टर्स हैं इनको हम एक नोटेशंस यानी एक संकेत के रूप में लिखेंगे, एक संकेत के रूप में लिखेंगे। तो अगर मैं आपको एक बार याद दिलाऊं कि हम ट्वेल्थ क्लास में या बीएससी के अंदर भी आपने वेक्टर पढ़ा होगा, थोड़ा बहुत जरूर आया होगा। ट्वेल्थ मान लो आप एक बार, या बीएससी की छोटी क्लासें मान लो, उसके अंदर हमारे पास ही आप ऐसे पढ़ते थे कि ये हमारे पास है अक्स वाई जेड, ये हमारे पास अक्स है, ये हमारे पास वाई एक्सिस है ऊपर वाली, और ये हमारे पास है जेड एक्सिस है, और आमतौर पे एक बिंदु हमारे पास ओ ऐसे रहता है, है ना भाई। आमतौर पे ये हमारे पास ओरिजिनल ओ पॉइंट है, मूल बिंदु है। ठीक है, जैसे मान लो मैंने यहाँ एक पॉइंट ले लिया P, ध्यान से देखिए, हमने यहाँ एक पॉइंट ले लिया P, तो ये आप ऐसे लिखते थे कि माना ये आर डायरेक्शन है, माना ये आर वेक्टर है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हमने क्या ले लिए, ए बी सी।
डायरेक्शंस के लिए हम क्या बोलते थे, आर वेक्टर है तो एक्स अक्ष की तरफ क्या होता है भाई हमारे पास है आई कैप, वाई एक्स की तरफ हमारे पास क्या होता है जे कैप, और जेड एक्स की तरफ हमारे पास क्या होता है के कैप। यानी ये आई कैप, ये हमारे पास जे कैप और ये हमारे पास है के कैप। ठीक है, बिल्कुल एक नॉर्मल सी भाषा में लिखें तब आप ऐसे लिखते थे कि ओपी वेक्टर है, ओपी वेक्टर है वो आमतौर पे आप ऐसे लिखते थे, है ना भाई, ओपी वेक्टर है ये आप आमतौर पे ऐसे लिखते थे A vector A x I cap, A vector I cap plus B J cap plus C K cap, simple लिखते थे A I cap plus B J cap plus C K cap. ठीक है, ये आप हो सकता है A one A two A three लिखते होंगे तो A one I cap, A two J cap, A three K cap. या इसके पॉइंट मान लो एक्स अक्ष डायरेक्शन में एक्स है, वाई डायरेक्शन में वाई है, जेड डायरेक्शन में जेड है, तो अपन क्या बोल देते थे X I cap plus Y J cap plus Z K cap. ठीक है, तो ये हमारे पास एकदम सिंपल सा एक रूल्स था जो हमारे पास हम ऐसा जानते हैं कि ये वेक्टर के कुछ सामान्य नियम हैं। तो अब आप यहाँ इसे कुछ भी लिखिए, जैसे कुछ भी लिख रहे हैं मतलब यहाँ जो पॉइंट लिखेंगे, जैसे हमने लिखा ए वन, ए टू और A three, A one, A two और ए थ्री, तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा ए वन वेक्टर या A one I cap plus A two J cap plus A three K cap plus A three K cap. समझिएगा इस बात को, हमारे पास से ये ए वन कहाँ है भाई, एक्स एक्स का कोऑर्डिनेट है, इसका मतलब ये ए वन हमारे पास इधर है, A one zero zero, A two किधर है हमारे पास है इस वाई एक्सिस के ऊपर है, या यहाँ मान लेता हूं मैं ए टू हमारे पास इधर है और ए थ्री हमारे पास इस जेड एक्सिस की ओर है, ए थ्री हमारे पास इस जेड एक्सिस की ओर है, यानी एक एक्स एक्सिस के ऊपर है, एक वाई एक्सिस के ऊपर है ए टू, और ये तीसरी का है, एक्स अक्ष का पॉइंट, वाई एक्स का पॉइंट और जेड एक्स का पॉइंट है। और आमतौर पे हम ऐसे लिखते थे ओपी वेक्टर, और ओपी भी क्या है, आर है, है ना भाई, ओ से पी को हमने क्या माना है, आर वेक्टर, तो आर वेक्टर हमारे पास कुछ ऐसा आ जाता है, आर वेक्टर है वो हमारे पास कुछ ऐसा आ जाता है। अगर मैं इसका बोलूं कि भाई इसका मैग्नीट्यूड निकालिए, आप, आप इसका मैग्नीट्यूड निकालिए, तो आप कैसे करते थे भाई, A one square plus A two square plus A three square plus A three square. ठीक है, क्या आपको ये बातें अच्छे से पता है? यस, हमें मालूम होना चाहिए कि हमारे पास से, और अगर एंगल बताएं तो एक तो आ जाएगा थीटा एक्स एक्स के सापेक्ष, माना इसका आ गया एक्स एक्स के सापेक्ष थीटा वन, इसका आ गया एक्स टू के सापेक्ष थीटा टू, इसका आ गया एक्स एक्स अक्ष जेड एक्स के सापेक्ष थीटा थ्री। अगर हम एंगल लिखना चाहें तो, तो ये हमारे पास एक नॉर्मल सी सिचुएशन होती थी जो वेक्टर का ही नोटेशन होता था। इसको वास्तव में क्या बोलते हैं भाई, ये वेक्टर नोटेशन ही है।
ये हमारे पास वेक्टर नोटेशन ही है किसी किसी पॉइंट के लिए। ये हमारे पास या नोटेशंस ऑफ वेक्टर है या हमारे पास वेक्टर नोटेशंस है। आज हमें इसे स्टैंडर्ड रूप में ढालने वाले हैं। यस, आज हम इसे स्टैंडर्ड रूप में ढालने वाले हैं, या आप ऐसे समझ लो आज इसे हम msc final में ढालने वाले हैं और ये इसका एक एडवांस रूप होगा। ये इसका हमारे पास एक एडवांस रूप होगा। अगर मैं यहाँ एक्सिस की बात करूं तो आपको पता है ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, ऐसी तो है ना भाई। ये हमारे पास एक्स एक्सिस, ये हमारे पास वाई एक्सिस और ये हमारे पास जेड एक्सिस है। समझिएगा इस बात को। आज हम क्या कर रहे हैं, इसे स्टैंडर्ड लैंग्वेज के अंदर ढाल रहे हैं। आज हम क्या कर रहे हैं, इसको एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज के अंदर ढाल रहे हैं। मतलब हम बीएससी से निकल के या ट्वेल्थ क्लास एकदम बेसिक सिंपल चीज़ से निकल के थोड़ा सा एडवांस फॉर्म ले रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। और अगर मैं इसकी एक बार बात करूं, जैसे इसको ऐसे मिलाओ, इसको ऐसे मिलाएं तो ये हमारे पास ऐसे बन जाता है, या एक रेक्टेंगुलर टाइप का बन जाता है। चलो रेक्टेंगुलर वहां बना लेंगे, इसे आप एक बार सिंपल ही समझिए, ठीक है। आज हम क्या कर रहे हैं, इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट लेके आ रहे हैं। तो मैं अक्ष अक्ष को ऐसे नाम दूंगा कि वाई वन है, ये वाई वन एक्सिस है। इसको मैं नाम दूंगा कि ये वाई टू एक्सिस है, इसको मैं नाम दूंगा वाई थ्री एक्सिस है, इसको मैं नाम दूंगा वाई आई वाई थ्री एक्सिस है। कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ओरिजिन को हम एक बार ओरिजिन ही बोलेंगे, ओरिजिन को हम एक बार ओरिजिन ही बोलेंगे, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, यहां हमने क्या नाम दे दिया, Y one axis, Y two axis और वाई थ्री एक्सिस। तो ये जो अक्ष वाई जेड था इधर, क्या मैं इधर ऐसे लिख सकता हूं कि Y I axis, Y I, I is equal to one two three axis, है ना भाई। वाई आई एक्सिस लिख सकते हैं। वाई आई, वाई आई का मतलब I is equal to one two three. एक तो होगी हमारे पास वाई वन एक्सिस, एक होगी हमारे पास वाई टू एक्सिस और एक होगी हमारे पास वाई थ्री एक्सिस, ठीक है। इसके अंदर डायरेक्शन कौन सी थी भाई, आई कैप, जे कैप और के कैप। चूंकि हम इसका एडवांस रूप ले रहे हैं इसलिए आई की जगह इसे बोल दो ये ई वन कैप है, और कैप की बजाय वेक्टर बोल दो, कैप की बजाय आप क्या बोल दो, वेक्टर बोल दो। इसे आप जे कैप की बजाय ई टू वेक्टर बोल दो और इसे आप ई थ्री वेक्टर बोल दो। अगर हम यहां ध्यान दें आई कैप, जे कैप और के कैप, आपको पता है इकाई सदिश होते थे बारहवीं क्लास में जैसे पढ़ा था, या इंग्लिश में यूनिट वेक्टर बोल सकते हैं।
यहां आप आई जे के की जगह E one vector, E two vector और ई थ्री वेक्टर कर दीजिएगा। क्या करोगे भाई, यहां हमारे पास ई वन वेक्टर या ई आई वेक्टर कर सकते हैं क्या, ई आई वेक्टर, जहां I is equal to one two three, ये हमारे पास क्या हो गया, यूनिट वेक्टर हो गया। केवल समझिएगा, इसे लिखना नहीं है, मैं रफली समझा रहा हूं, लिखना कैसे है आपको वो भी बताएंगे, ठीक है। अब ये देखिए क्या ये, ये भी तो नोटेशन ऑफ वेक्टर है, ये भी हमारे पास नोटेशन ऑफ वेक्टर है। आज क्या ये हमारे पास इंडेक्स जैसा बन गया, इंडेक्स मतलब टेबल जैसा ऐसे, हाँ वाई आई एक संकेत के रूप में आ गया, Y I, I is equal to one two three, ये हमारे पास एक्सिस हो गई। ई आई, ई आई का मतलब E I is equal to one two three, ये ई वन डायरेक्शन हो गई, यूनिट वेक्टर है, ये ई टू डायरेक्शन हो गई, यूनिट वेक्टर है, ये ई थ्री डायरेक्शन हो गई, यूनिट वेक्टर्स है। अब यहां हमने पॉइंट में नाम दिया था ए बी सी, यहां हम पॉइंट में नाम दे देंगे एक बार capital A one, A two and A three, capital A one, A two and A three. बताइए वास्तव में है तो एक्स एक्सिस का, पर अब की बार किसका माना जाएगा, वाई वन का, तो ए वन इधर आ जाएगा। ये कौन सी एक्सिस का है, वाई एक्सिस का, बट ये वाई टू एक्सिस है, तो ये ए टू हमारे पास इधर आ जाएगा, ठीक है। ए थ्री है वो हमारे पास इधर आ जाएगा, ए थ्री है वो हमारे पास इधर आ जाएगा, ठीक है। और ये हमने मान लिया ओ से पी की ओर, इसे भी अगर हम ऐसे मिलाएं तो यहां तो हमने माना था स्मॉल आर वेक्टर, यहां आप एक बार मान लो ए कैपिटल ए वेक्टर, यहां आप मान लो कैपिटल ए वेक्टर। तो नाम से ही स्पष्ट है, R is equal to A one A two A three, छोटे A one A two A three, ये आर। तो यहां हम क्या ले लेंगे, ए वेक्टर, यहां हम क्या ले लेंगे, A vector is equal to A one E one vector plus A two E two vector plus A three E three vector plus A three E three vector. देख लो चाहिए, यहां A one A two A three और यूनिट वेक्टर क्या थे, I J K, A one A two A three और आई जे के। यहां क्या है भाई हमारे पास है capital A one A two A three और E one E two E three, छोटे E one vector E two vector और ई थ्री वेक्टर, ये भी यूनिट वेक्टर हैं, बस इनके कैप लगा हुआ था, सामान्य शब्द ऐसे हम पढ़ा हुआ है कि डायरेक्शंस का रोल है, यहां हमने वेक्टर लगा लिया इनके ऊपर। फिर हमारे पास ए वेक्टर का मॉडुलस यानी इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, तो ये लीजिए जी, ए वेक्टर हमारे पास कितना हो जाएगा, रूट के अंदर ये आ जाएगा A one square plus A two square plus A three square, A one square plus A two square plus A three square, ठीक है। अब ये वहां कैसे आते थे ट्वेल्थ क्लास में, ये कैसे आते थे, ये हम एक डायग्राम के माध्यम से समझेंगे, ये हम एक डायग्राम के माध्यम से समझेंगे। तो ये बातें हैं, यही बातें हैं, दोनों में कोई खास फर्क नहीं है। ये हमारे पास नॉर्मल लेवल है।
ठीक है भाई, इसको हम बोल सकते हैं ऐसा हम नॉर्मली देखते हुए आए हैं, है ना भाई। इसको हम बोल सकते हैं ऐसा हम नॉर्मली देखते हुए आए हैं। ये हमारे पास नॉर्मल फॉर्म है, ये हमारे पास सामान्य रूप है, ये हमारे पास एडवांस रूप हो गया, ये हमारे पास एडवांस रूप हो गया। ठीक है, ये हमारे पास एक नॉर्मल रूप है, ये हमारे पास एडवांस रूप है। यहाँ हम बोलेंगे कि देखो एक्स वाई जेड डायरेक्शन से थ्री डी में, यहाँ हम स्टाइल से बोलेंगे वाई आई एक्सिस से। ठीक है भाई, यहाँ हम क्या बोलेंगे, देखो भाई थ्री डी के अंदर एक्स वाई जेड है, यहाँ हम क्या बोलेंगे एडवांस में स्टाइल से बोलेंगे वाई आई एक्सिस है, जहां I is equal to one two three है। यहाँ हम बोलेंगे यूनिट वेक्टर हमारे पास आई जे के होते हैं, यहाँ हम और स्टाइल से बोलेंगे E I vector is equal to E I vector है, I is equal to one two three है। यहाँ हम नॉर्मली बोलेंगे कि आर वेक्टर है वो रूट के अंदर ऐसे ऐसे या A one I A two J A three K होता है। यहाँ हम एटीट्यूड के साथ बोलेंगे A vector is equal to A one E one vector plus A two E two vector plus A three E three vector है। ठीक है, तो दोनों में बात कुछ नहीं, ये हमारे पास एक नॉर्मल फॉर्म है, ये हमारे पास एडवांस फॉर्म है। ध्यान में हम इसे ही रखेंगे क्योंकि हमें ये अच्छे से आता है, या इसको हम सामान्य रूप से समझ सकते हैं, इसको भी हम सामान्य रूप से समझ सकते हैं, पर इसका देखने का नजरिया बदल गया है। समझने की बात कोशिश कीजिए, फील कीजिए सिचुएशंस को कि ये हमारे पास एक सामान्य फॉर्म है, इसे हम अच्छे से समझ सकते हैं और इसे भी अच्छे से समझ सकते हैं, बस इसका देखने का नजरिया बदल गया, ये अपने आप में थोड़ा सा स्मार्ट लग रही है। या आप इसे ऐसे समझ लो जैसे ये हमारे पास एक नॉर्मल से गर्ल है, है ना। आप इसे इस एग्जाम्पल के माध्यम से समझ सकते हो, और ये भी हमारे पास गर्ल ही है, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंट कर देंगे। ठीक है, यह है हमारे पास बिफोर ब्यूटी पार्लर, ठीक है, यह है हमारे पास आफ्टर ब्यूटी पार्लर। उम्मीद है नेगेटिव नहीं समझोगे, भावना सही से समझोगे, है ना। ये हमारे पास एक सामान्य से लड़की है जो बिना मेकअप के है, ये हमारे पास ब्यूटी पार्लर से निकल के आई है, और फर्क क्या है दोनों में आप देख सकते हैं, है ना। लड़की वही है, मतलब हमारे पास बातें वही हैं, उसकी लिमिट भी वही है, कैसा उसका रहन सहन, कैसा उसका नजरिया है, बस सब कुछ वही है। अब देखने का नजरिया बदल गया है ना, अब हमारे पास देखने का नजरिया बदल गया। यही हमारे पास वास्तव में मैकेनिक्स है, यही हमारे पास वास्तव में continuum mechanics है कि चीज़ें वही हैं, बस इसको आज हम स्टैंडर्ड लैंग्वेज में लेकर आएंगे।
तो यहाँ लिखने का तरीका, देखने का तरीका, इसका स्टाइल, इसका एटीट्यूड, ऐसे नज़रिया बदल गया कि भाई थी तो यही, बस एक नए रूप में सामने निकल के आ गई है। तो ये हमें पहली पहली नज़र में समझ में नहीं आएगा और इसको हम अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि यह पहली नज़र है। ठीक है, तो बस देखने का और थोड़ा सा सोचने का नज़रिया बदल सकता है। स्टैंडर्ड वर्ड यहाँ इस्तेमाल करेंगे और यहाँ हमारे पास वही पुराने छुटके रूल्स हैं। ठीक है, तो आप इसको पूरी मैकेनिक्स को ऐसे याद रख सकते हैं कि गर्ल्स हमारे पास वही है बिफोर ब्यूटी पार्लर, इसको हमें ब्यूटी पार्लर के अंदर लेके जाना है, तो स्टडी करेंगे आफ्टर ब्यूटी पार्लर। ठीक है, इससे क्या है कि आप इसको याद रख सकते हैं, समझ सकते हैं कि कहाँ हम हेवी वर्ड्स काम में लेंगे। तो कुछ नहीं किया अभी तक हमने जो रूल्स काम में लिया है, मैं वापस अगर इसको लिख के दिखाऊं बगैर डायग्राम तो आप इसे तुरंत प्रभाव से समझ सकते हैं। ठीक है भाई, आप इसे तुरंत प्रभाव से समझ सकते हैं कि बिफोर, अब मैं आगे नहीं लिखूंगा, आप समझ जाओगे, है ना। आफ्टर, देखना एटीट्यूड कैसे बदलता है, ये तो है एक्स वाई जेड एक्सिस, अब ये शॉर्ट में बोलते हैं हे वाई आई, है ना, I is equal to one two three. इसको हम नॉर्मली बोलेंगे आई जे और के है, ये स्टाइल में आ जाएगी E I vector, I is equal to one two three है। ठीक है, इसमें छोटे छोटे A one A two A three है, आर वेक्टर है, ये स्टैंडर्ड में लेके आएगी, ए वन है, ए टू है और ए थ्री है। तो लास्ट में हमारे पास ये भी ऐसे ही आएगा वेक्टर नोटेशन, ये भी हमारे पास ऐसे ही आएगा वेक्टर नोटेशन, ये भी हमारे पास ऐसे ही आएगा वेक्टर नोटेशन। बट ये नीचे जो आई लगा हुआ है ये एक प्रकार से इस इंडेक्स को रिप्रेजेंट करता है, जो Topic का नाम बन गया है index notations of a vectors. ठीक है, Topic का नाम बन गया है हमारे पास index notations of a vectors. तो उम्मीद है मैं क्या कहना चाह रहा हूं ये आपके माइंड में सेट हो गया होगा कि बातें कुछ नहीं है, पूरा पेपर ही ऐसा ही है भाई। Mechanics का पेपर सिंपल है बट वो पहली नज़र में समझ में नहीं आएगा। तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना कि लड़की वही है, पहली नज़र में समझ में नहीं आएगी आफ्टर ब्यूटी पार्लर, पर इसे अगर हम सावधानी पूर्वक देखेंगे तो बातें वही है जो इधर थी। ठीक है, अरे उसके अंदर की चीज़ें थोड़ी ना चेंज हो जाएंगी, बाहर का रूप बदल दिया तो क्या हो गया, है ना। तो बातें वही हैं, बस उसे थोड़ा सा सावधानी पूर्वक उसे देखना होगा और इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। अब हम इसे लैंग्वेज में कैसे लिखेंगे तो ध्यान से देखना, रिजल्ट हमारे पास यही आएगा, रिजल्ट हमारे पास यही आएगा, A vector is equal to A one E one vector plus A two E two vector plus A three E three vector, या A vector is equal to root A one square plus A two square plus A three square. But अपन आप पर इल्जाम नहीं लगा सकते कि ब्यूटी पार्लर का उदाहरण देके और ये रटवा दें, तो क्यों ना इसे हम मैथमेटिकली प्रूफ करें कि आखिर ये ऐसे क्यों आए हैं, है ना भाई।
अब हम इसे मैथमेटिकली प्रूफ करें कि आखिर ये हमारे पास क्यों आए हैं, क्योंकि बातों से काम नहीं चलेगा, है ना। तो चलिए अब हम इसका थोड़ा सा स्टैंडर्ड जो हम आप प्योर मैथमेटिक्स की भाषा में अगर हम लिखें तो सबसे पहले आप बनाओ रेक्ट एंगुलर, सबसे पहले आप बनाओ rectangular Cartesian coordinate, rectangular Cartesian coordinate, ठीक है। रेक्टेंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट कैसे होता है भाई? आयत होता है और हमेशा ऐसे बनाओगे, आपको पता ही होगा रेक्टेंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट कैसे बनाया जाता है, है ना। ये लो, ये हमारे पास रेक्टेंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट, इसको यहां मैच करते वक्त थोड़ा सा आगे की ओर ले आओ, इसे थोड़ा सा आगे की ओर ले आओ, ठीक है, इसे थोड़ा ऊपर की ओर ले जाओ, इसे थोड़ा सा ऊपर की ओर ले जाओ, और ये हमारे पास ऐसे है, इसे थोड़ा सा इधर ले जाओ, इसे आप इधर ले जाओ। अब इसको ऐसे करो कि ये जो रेक्ट एंगुलर है यहाँ ओरिजिनल मत मानो, ओरिजिन पॉइंट मत मानो, ऐसे मान के चलो ऐसे कि ये हमारे पास थ्री डी सिस्टम ऐसे था, ये हमारे पास थ्री डी सिस्टम ऐसे था, ठीक है। और ये रेक्ट एंगुलर उठा के हमने यहाँ रख दिया है, ये रेक्ट एंगुलर उठा के हमने यहाँ रख दिया है। अब इसको हम नाम देंगे, जैसे ये तो हो गया हमारे पास ओरिजिन पॉइंट। अब ये कौन सी एक्स होनी चाहिए भाई, एक्स एक्सिस पर ब्यूटी पार्लर सहित बात करें तो ये हम मान के चलेंगे वाई वन एक्सिस, ठीक है। अब हम ब्यूटी पार्लर नहीं आफ्टर बोलेंगे, बिफोर आफ्टर से आप समझ जाना। ये हमारे पास वाई एक्सिस होती है, बट इसको हम क्या बोल देंगे वाई टू, और इसको हम क्या बोल देंगे भाई वाई थ्री, इसको हम क्या बोल देंगे वाई थ्री। यहाँ होना चाहिए आई कैप, बट यहाँ हम बोल देंगे ई वन वेक्टर है। यहाँ होना चाहिए हमारे पास जे कैप, बट इस डायरेक्शन में हम बोल देंगे ई टू वेक्टर है। यहाँ होना चाहिए के कैप, बट इसको स्टैंडर्ड या आफ्टर ब्यूटी पार्लर ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान देना, गड़िया वही सिंपल सी है, बस ब्यूटी पार्लर से निकाल दिया, अलग रूप लेके आ गई है। सावधानी पूर्वक देखिए, आराम से समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अब ये हो गया हमारे पास, ऐसे ही हम इसे नाम दे देंगे। ये ई वन डायरेक्शन है, यस ई वन वेक्टर है। ये हमारे पास ई टू है तो हम इसे बोल देंगे ई टू वेक्टर है। ये ई थ्री है तो हम इसे बोल देंगे, क्योंकि डायरेक्शन चेंज नहीं हुई, देख लो ये ई वन वेक्टर की डायरेक्शन है तो जस्ट इसके पैरेलल ये ई वन वेक्टर डायरेक्शन है, ये ई टू वेक्टर डायरेक्शन है तो जस्ट इसके parallel E two vector direction है, ये ई थ्री वेक्टर की डायरेक्शन से तो पैरेलल ई थ्री वेक्टर की डायरेक्शन से, ठीक है। अब हमने यहाँ एक पॉइंट ले लिया जैसे हमने क्या किया, अब ऐसे मिलाया है, ठीक है भाई। अब ये देखिए इसी डायरेक्शन में है, इसे डायग्राम थोड़ा सा ऐसे बन गया तो एक अलग बात है। जैसे इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया P, इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया Q, इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया Q। अब मान के चला ये पॉइंट हमारे पास A1, A2, A3 है, तो A1 आ जाएगा इधर, A2 आ जाएगा हमारे पास इधर और A3 आ जाएगा हमारे पास इधर। मानते हुए चलेंगे ये पॉइंट है हमारे पास A1, A2, A3 है, ठीक है। यहां हम आर वेक्टर लिखते थे, इसको हमने माना कि ये ए वेक्टर है, इसको हमने माना कि ये ए वेक्टर, और ध्यान से देखना ये ऐसे है भाई ये, ठीक है, मतलब जस्ट इसकी डायरेक्शन में है, ई थ्री कैप की डायरेक्शन में, ये जस्ट इसके एंटी है, ये जस्ट इसके एंटी है। थोड़ा सा डायग्राम सही बना लेना भाई, ये जस्ट ये ए थ्री डायरेक्शन है, ये इसके विपरीत दिशा में इधर की ओर आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे हम अपने डायग्राम से लिखेंगे कि ये हमारे पास एक सामान्य सा रेक्ट एंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है, जिसके अंदर ये हमारे पास पॉइंट है A one, A two and A three, A one, A two और ए थ्री। अब अगर ये डायरेक्शंस इधर है तो ये 90 डिग्री के ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा? अब ये एंगल पूरा 90 डिग्री है, अगर आप सही से रेक्टेंगुलर बनाओगे, मान लो पी क्यू आर, और एक बार इस पॉइंट को भी आप कोई नाम दे दो, जैसे एन नाम दे दिया, ठीक है, इस पॉइंट को भी आपने एक नाम दे दिया एन। अब आपको क्या करना है, ये जो ए वेक्टर है इससे पहले आप इसको ई वन वेक्टर को मिलाइए, एंगल थीटा वन, ठीक है, मैं इसे थोड़ा सा साफ बना देता हूं भाई, ठीक है, इसे हम थोड़ा सा अच्छे से बना लेते हैं ताकि आपको इसके अंदर हर एक चीज दिखाई दे जाए, ताकि आपको हर एक चीज दिखाई दे जाए और हमारे पास कोई भी दिक्कतें ना आए। तो पहले तो आप ऐसे लिखिए, ये रेक्ट एंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है, मैं यहाँ से अरब कर रहा हूँ इसे ताकि इस जगह को यूटिलाइज किया जा सके, ठीक है। हमने माना कि ये हमारे पास एक रेक्ट एंगुलर है, ये लो, ज़्यादा बड़ा नहीं लेंगे, ऐसे ले लेते हैं, और इधर ले लो, इधर ये हमारे पास ऐसे आ गया, ये हमने ऐसे मिलाया, ये ई थ्री वेक्टर था, इसको इधर ले जाओ ई टू, ये ई वन वेक्टर है, और इसको आप ऊपर की ओर ले जाइए, इसे आप ऊपर की ओर ले जाइए, ये हमारे पास ई टू वेक्टर है, ठीक है। डायरेक्शन के हिसाब से E one, E two, E three, यहाँ हम नाम दे देंगे, ये कैपिटल ए वन है, ये कैपिटल ए टू है और ये कैपिटल ए थ्री है, ठीक है। अब मैं यहाँ क्या कर रहा हूं, एक वेक्टर ला रहा हूं। अब यहां से मैं P से इस पॉइंट को हमने माना P और इस पॉइंट को हमने माना Q। ध्यान से देखिए भाई, इस पॉइंट को हमने माना P, इस पॉइंट को हमने माना Q। ये हमने माना कि A वेक्टर है, ये हमने माना कि A वेक्टर है।
ये हमने माना कि ए वेक्टर है। सबसे पहले ये एंगल बनाएगा ए वन के साथ। अब मैं डायरेक्शन ऐसे लगाऊं या मैं डायरेक्शन ऐसे लगाऊं, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, हम ए से चलेंगे, इस ए वेक्टर से चलेंगे ई वन की ओर, हम इस ए वेक्टर से चलेंगे ई वन की ओर, ठीक है। तो एक बार डायरेक्शन से, से बचने के लिए आप ऐसे लगा देना कि माना ये एंगल हमारे पास थीटा वन है, माना ये एंगल हमारे पास थीटा वन है। फिर हम इसी ए वेक्टर से चले इस ई टू वेक्टर की ओर, माना ये हमारे पास एंगल है थीटा टू है, माना ये एंगल हमारे पास थीटा टू है। फिर हम चले यहां से, इसे मान लो आप एक बार इस डायरेक्शंस को, इसे तो आप मानना थीटा वन, ए से यहां तक मानेंगे थीटा टू। एक बार ऐसे डायरेक्शंस दे देते हैं, चलो ये थीटा वन, ये थीटा टू, और इस ए से मिलाया ए थ्री की ओर, इस ए से मिलाया ए थ्री की ओर, ये एंगल आ गया हमारे पास है थीटा थ्री, ये एंगल आ गया हमारे पास है थीटा थ्री। अरे ऐसे है, समझिए इस बात को कि ये हमारे पास P है, ये हमारे पास है Q है। अब इस A वेक्टर को मैं E1 वाली डायरेक्शन से मिलाता हूं तो ये एंगल आ गया थीटा वन, चल के ए से आएंगे, आएंगे थीटा वन की ओर, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, E2 वेक्टर है, तो यहां से आ जाओ एक बार, यहां से ये लो, ये यहां से चले, ये आ गया थीटा टू। ये हमारे पास E3 वेक्टर है, इसको मैच करेंगे तो चलना कहां से है, इसी PQ वेक्टर A से, ये इधर आ जाओ, चाहे घूम के इधर से आ जाना, चाहे आप घूम के इधर से आ जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये एंगल हमारे पास है थीटा थ्री है। हम डिस्कस करेंगे इस एंगल के बारे में भी, ठीक है, हम डिस्कस करेंगे इस एंगल के बारे में भी। Theta one, theta two and theta three हो गया। तो ये हमारे पास तीनों तीनों क्या हो गए हैं, एंगल से हो गए हैं। अब इसके बारे में हम ब्रीफिंग डिस्कशन से वो कर लेंगे। अब जिधर ये क्यू है इधर ही ये आ जाएगा 90 डिग्री के ऊपर ये आ जाएगा। इस पॉइंट को आप आर मान लो और इस पॉइंट को आप एक बार एम मान लो, इस पॉइंट को आप एक बार एम मान लो, ठीक है भाई। तो यहां तक मेरे हिसाब से आपको इस डायग्राम से रिलेटेड कोई दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। अब हमें निकालना क्या है, पी क्यू वेक्टर निकालना है। तो अब यहां से आप देख सकते हैं बेसिक रूल्स हैं, वेक्टर्स के रूल्स वही हैं, टूटेंगे नहीं। पी क्यू क्या है हमारे पास से, पी क्यू ये रहा, देखो पी क्यू वेक्टर से और जाइए या आप पी से आर जाइए, आर से क्यू जाइए, लिख सकते हैं क्या, P Q vector is equal to P R vector plus, देखिए P R vector Plus R Q vector, plus R Q vector, छोटा नंबर इक्वेशंस नंबर वन, ठीक है भाई। पी आर वेक्टर्स मतलब पी क्यू वेक्टर्स बराबर हम लिख सकते हैं P R vectors plus R Q R vectors, ठीक है। अगेन एंड एंड ये भी देखिए साथ साथ, एंड ये पी एम क्यू अलग से आप बनाएंगे तो ये है पॉइंट पी, ये है पॉइंट एम, ये है पॉइंट आर, ये है पॉइंट आर, ये ऐसे आ रहा है, ये है पॉइंट आर, ठीक है भाई। ये है पॉइंट हमारे पास है आर, ये है पॉइंट हमारे पास है आर। अगर ये पी एम क्या है हमारे पास या पी आर वेक्टर क्या है, पी से एम की ओर जाइए, या यहां से देख लीजिए पी आर वेक्टर क्या है, पी से जाइए एम की ओर, पी से जाइए एम की ओर और एम से आइए आर की ओर। समझिएगा इस ध्यान से कि हमें क्या चाहिए अब पी आर वेक्टर, ये डैश डैश वाला, तो ये आ जाएगा पी से गए एम की ओर, एंड डायरेक्ट लिख लेना आप, and P R vector is equal to, P R vector is equal to, तो पी से जाएंगे एम की ओर और एम से आएंगे आर की ओर, पी से जाएंगे एम की ओर प्लस एम से आएंगे आर की ओर प्लस एम से आएंगे आर की ओर, ठीक है। ये हो गया है हमारे पास equations number two. From equations one and two, from equation language में लिखेंगे भाई इसे, फ्रॉम इक्वेशन से वन एंड टू, पी आर की वैल्यू आप यहां रख दीजिए, तो पी क्यू वेक्टर हमारे पास कितना आ गया, P R vector. P R की जगह क्या लिखोगे भाई, P M vector plus P M vector plus M R vector, ठीक है। ये आ गया P Q vector is equal to P R vector. P R vector का मतलब P M plus M R plus R Q vector, plus R Q vector, plus R Q vector. अब आप डायग्राम से देख सकते हैं पी क्यू वेक्टर का मतलब क्या है, ए वेक्टर। पी क्यू वेक्टर का मतलब क्या है भाई, A vector. P M vector, ध्यान से पी एम वेक्टर, ये देखो ये जा रहा डायरेक्शन देखिए, पी एम वेक्टर ये वाली डायरेक्शन है, तो ये क्या है ए वन, और कौन से डायरेक्शन में ई वन वेक्टर के साथ है, तो ये आ जाएगा A one E one vector, A one E one vector plus M R vector, ध्यान से एम आर वेक्टर ये रहा, एम से आर की ओर, हाँ एम से आर की ओर, ये वाली डायरेक्शन जस्ट इसकी कंपैरिजन कीजिए, ये वाली ये रही, ये वाले डायरेक्शन से, या ये रही ये वाले डायरेक्शन से A three E three vectors, A three E three vectors, A three E three vectors, ठीक है। देखो ये रही इस जेड एक्सिस की ओर या Y one Y two Y three की ओर या इस वाले डायरेक्शन कंपेयर कीजिए, ये डायरेक्शन ये रही इधर, ठीक है।
Plus R Q vector, plus R Q, ये रहा देखो आर क्यू वेक्टर जा रहा है ऊपर की ओर, मतलब ये रहा आर क्यू जा रहा है A two E two vector की ओर, ये हमारे पास जा रहा है ए टू ई टू वेक्टर की ओर, ठीक है। या इसे आप अच्छे से लिख लीजिए, यही आ जाएगा। और, और A vector is equal to, पहले लिखिए A one E one vector, फिर आप लिखिए ए टू ई टू, क्योंकि प्लस में है कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना, ए टू ई टू वेक्टर, फिर आ जाएगा हमारे पास A three E three vector, फिर आ जाएगा हमारे पास A three E three vector. और पहले भी हम यही निकाल के लाए थे कि देखिए भाई हमारे पास है, वो हम डायरेक्ट बता चुके थे कि स्टैंडर्ड रूप में ऐसे आ जाएगा, या नेक्स्ट स्टेप में आप इसका मैग्नीट्यूड निकाल लीजिए। ए वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड रूट के अंदर A one square plus A two square plus A three square, A one square plus A two square plus A three square, A one square plus A two square plus A three square. अब बताइए क्या लिखोगे, A one A two A three क्या है, ये A one A two A three क्या है, तो यहां लिख दीजिए where A one A two A three is projections of, where A one vector, sorry simple A one A two A three, A one A two A three are projection of, projections मतलब होता है प्रक्षेप होता है अक्षों का, हिंदी में अगर आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा तो वो टेंजेंट के अंदर आता था। Where A one A two A three are projections of A vector, projections of a vector along Y I axis, along Y I axis, Y I और I is equal to one two three axis. मतलब ये बिल्कुल ये क्वेश्चन यहाँ स्टाइल में बोलेगा, यहाँ आप इसके नीचे ऐसे लिखोगे ये वाई आई एक्सिस से I is equal to one two three है, ठीक है, वाई आई एक्सिस है, ठीक है। E one E two E three क्या है, एंड एंड ई आई के नीचे आप वेक्टर लगा दीजिए, I is equal to one two three है। ये हमारे पास क्या है भाई, यूनिटी वेक्टर्स है, ये हमारे पास क्या है, यूनिटी वेक्टर्स है, ठीक है। या लिख, लिख सकते हो यहाँ एंड, जगह नहीं है भाई, आप यहाँ लिख सकते हैं and E I vector is equal to unit vector, unit vector for, या ऐसे लिख देना I is equal to one two and three, I is equal to one two and three, ठीक है। तो जैसा हमने पहले बताया था एग्जाम्पल के माध्यम से, वो सुनने में अच्छा लगता है और ये हमारे पास से मैथमेटिकली प्रूफ हुआ है कि हमारे पास जो इंडेक्स नोटेशंस ऑफ वेक्टर ले रहे हैं वो एक्चुअली ऐसे है, A vector is equal to root के अंदर A one square plus A two square plus A three square से, या फिर A vector is equal to A one E one vectors plus A two E two vectors plus A three E three vectors, ठीक है।
plus A three E three vectors. तो एक रिजल्ट तो हमारे पास ये आ गया, स्टाइल में अपने आप लिखा गया वाई आई एक्सिस बोलता है, अदरवाइज हम एक्स वाई जेड बोल देते, इसे I cap J cap K cap बोल देते, बट इसे ई आई वेक्टर बोल दिया। आई जो सिंबल है ये इंडेक्स को नोट करता है, इंडेक्स नोटेशन है, और ये वेक्टर का साइन है, आपको बताइए वेक्टर बोल देता है। तो यहाँ आई का साइन बोलता है इंडेक्स नोटेशन और ऊपर वाला साइन है ये वेक्टर्स के लिए है, ठीक है। एक रिजल्ट तो हम ये निकाल के ले आए, अब हम क्यों ना इसे भी पढ़ लें, theta one theta two and theta three को, है ना। एक रिजल्ट तो चलो हम ये ले आए, यहाँ तक आपने लिख लिया, बहुत अच्छा, आपके समझ में भी आ चुका कि हमारे पास देखिए अब आपको महसूस होने लगा होगा कि हाँ छोटी सी बात है और कैसे घसीट घसीट के यहाँ हम स्टैंडर्ड वर्डों में लिख रहे हैं, ठीक है। तो बात वही है, सिंपल है, बस आफ्टर पार्लर देखना है और उसका सावधानी पूर्वक एनालिसिस करना है, कहीं धोखा ना हो जाए, है ना। बस इतना सा ही है। फिर हमारे पास continuum mechanics से ये बहुत ही ईजी है, continuum mechanics से ये हमारे पास बहुत ही ईजी है आफ्टर एनालिसिस, है ना। अच्छे से वर्णन कर लोगे, देख लोगे, स्टेप्स छूटेगी नहीं, तो ये हमारे पास सबसे सिंपल पेपर भी बन सकता है आपका। अब देखिए हमारे पास एंगल, देखिए डायरेक्ट लिख लेता हूं मैं, अगेन आपको एरो का साइन लगा के लिखना है। अगेन एंगल देखिए हमारे पास से कि हम कौन सा एंगल लेके चले, तो मैं इसे एक बार इधर बना लेता हूं। जैसे समझिए आप एक बार कि ये है हमारे पास से ई वन वेक्टर या A one, E one vector या ए वन, ठीक है। पी से क्यू है, ये पॉइंट पी है और ये पॉइंट क्यू है, ये है हमारे पास ए वेक्टर, ठीक है भाई, ध्यान से समझिए, ये हमारे पास पी क्यू है और ये वाली इस डायरेक्शन में ए वन और ई वन जा रही है, चाहो तो आप एम भी ले सकते हो। ये एंगल कितना है, ये एंगल थीटा वन है, ये एंगल कितना है हमारे पास थीटा वन है, ठीक है। अब अगर मैं इसका परपेंडिकुलर इसके ऊपर डालूं तो, अगर मैं इसका परपेंडिकुलर इसके ऊपर डालूं तो, तो ये कितना बन जाएगा, 90 डिग्री। अब आप देख सकते हैं ये तो हमारे पास आधार हो गया, ये हमारे पास लंब हो गया और ये हमारे पास हाइपोटेनियस कर्ण हो गया। अब आप यहाँ इसका साइन थीटा वन भी निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ से आप साइन थीटा वन भी निकाल सकते हैं, कोस थीटा वन भी निकाल सकते हैं, टेन थीटा वन भी निकाल सकते हैं, टेन थीटा वन भी निकाल सकते हैं। हमें कौन सा निकालना चाहिए, हमें निकालना चाहिए कोस। क्यों भाई? क्योंकि साथ साथ अगर हम कोस निकालते हैं तो इस डायरेक्शन का हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
डायरेक्शन बोले तो जैसे मान लो एंगल हमने नेगेटिव कर दिया तो ये रिजल्ट तो माइनस में आ जाएगा, है ना। जबकि कोस में चाहे नेगेटिव कर दो वापस क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा। टेन में नेगेटिव रखेंगे तो आपको पता है टेन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस का टेन थीटा है। थीटा वन लिखो तो थीटा वन लिखो। तो कोस एक ऐसा एंगल है जो डायरेक्शंस को रोक के रख लेता है कि चाहे आप इधर से आ जाओ चाहे आप इधर से आ जाओ। तो अगर मैं कोस ले लेता हूं तो यहां डायरेक्शन का कोई रोल नहीं रहेगा, ठीक है। तो अब आप इसके ये डायग्राम लगा दिए तो ठीक है, एरो के साइन नहीं लगाए तो आप इसे सिंपल भी छोड़ सकते हो, ठीक है भाई। अब ये डायरेक्शंस के साइन है, ये हम सिंपल भी छोड़ सकते हैं, मतलब जरूरी नहीं कि हम इधर से इधर से इधर चले जाए। तो क्या निकालना है हमें, कोस निकालना है, ठीक है भाई। हमें क्या निकालना है, यहाँ कोस निकालना है। तो निकालिए, कोस कितना होता है भाई, आधार या बेस अपॉन वही अपना पुराने वाला फॉर्मूला, ठीक है, आधार और कर्ण। तो यहां से आप निकालिए कोस थीटा वन कितना आ जाएगा भाई, आधार कितना है इसका, ये रहा बेस ए वन की ओर जा रहा है ना, ए वन। हाइपोटेनियस क्या है, ए वेक्टर। हाइपोटेनियस क्या है, ए वेक्टर, ठीक है। तो हम यहां निकालेंगे again cos theta one is equal to, cos theta one is equal to A one upon A vector, A one upon A vector, ठीक है भाई, A one upon A vector. इसी प्रकार आप थीटा टू निकालिए, इसी प्रकार आप थीटा टू निकालिए, इसको इधर लाइए तो ये लंब बन जाएगा हाइपोटेनियस और बेस। इधर देख लो डायग्राम में एक बार, एक और एक को और देख लो, एक फिर सीधा लिख देंगे। इसी प्रकार आप ये देखिए कि हमारे पास ये तो पी क्यू था, ये तो हमारे पास पी क्यू था, ये ए वेक्टर था, ये हमारे पास ए टू है और ई टू वेक्टर था, ए टू है ई टू वेक्टर था, है ना भाई। ये रहा, ये P और ये Q, यहाँ एंगल मिलाया, ये थीटा टू था। अब यहाँ से इसके 90 डिग्री का डालिए तो ये क्या बन गया, बेस बन गया, ये हाइपोटेनियस। तो ये क्या है, ए टू है और ये ए वेक्टर। तो क्या आ जाएगा, सिमिलरली कोस थीटा टू कितना आ जाएगा, A two upon A vector. Cos theta two क्या आ जाएगा, A two upon A vector. तो ये आ जाएगा हमारे पास A two upon A vector. And cos theta three भी कितना आ जाएगा, कोस थीटा थ्री भी कितना आ जाएगा, A three upon A vector, A three upon A vector. Cos theta three भी कितना आ जाएगा, A three upon A vector. अभी अभी आपने निकाला है ए वेक्टर वास्तव में क्या होता है, या इसका मॉडुलस देख लो, मैग्नीट्यूड देखो या डायरेक्ट ए वेक्टर देखो, तो ये ए वेक्टर एक्चुअली हमारे पास किसके बराबर होता है भाई, A one square plus A two square plus A three square.
ये ए वेक्टर भी कितना हो गया हमारे पास, ए टू अपॉन रूट के अंदर A one square plus A two square plus A three square, और ये भी हमारे पास क्या हो गया, ए थ्री अपॉन रूट के अंदर A one square plus A two square plus A three square, ये हमारे पास हो गया ए थ्री स्क्वायर। ठीक है, अब ये हमारे पास हम ऐसे लिख सकते हैं ए आई रिप्रेजेंट, नोट लगा के आप एक बात लिखिए, capital A I, I is equal to one two three, index notation में आ गया कि नहीं आ गया अभी, आई का मतलब इंडेक्स नोटेशन में आ गया। क्या कर रहा है, represent the set of, represent ये कर रहा है हमारे पास represent the set of, represent the set of a Cartesian component, Cartesian component, Cartesian component A one A two A three, A one A two A three, ये हमारे पास क्या आ गए, Cartesian component in the same order, yes in the same order, in the same order, कि तीनों का क्रम हमारे पास एक समान है। क्यों भाई, A one upon root A one square plus A two square plus A three square, A two upon root A one square plus A two square plus A three square से A three upon root A one square plus A two square plus A three square. तो ये कोस थीटा वन आ गया, ये कोस थीटा टू आ गया और ये हमारे पास कोस थीटा थ्री आ गया। तो ये टॉपिक था हमारे पास इंडेक्स नोटेशंस ऑफ वेक्टर्स। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक था। करना क्या है, हुआ कुछ नहीं, बस एकदम से इन्होंने अपना रूप बदल लिया, हार्ड वर्ड्स ले आए और इतने भी हार्ड नहीं है। बार बार आई जे के की जगह E one E two E three रखेंगे, एक्स वाई जेड की जगह Y one Y two Y three रखेंगे और इसको वाई आई बोल देंगे। पहले तो ऐसे बोल देते रहे भाई एक्स वाई जेड है, अब वाई आई बोल दो स्टाइल से, है ना, I is equal to one two three, E I is equal to I one two three, या E one vector E two vector E three vector, ये सब के सब क्या हैं, यूनिट वेक्टर्स हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास एक टॉपिक था, एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। यस, आप सोच रहे होंगे इतनी मेहनत करने के बाद समझ में आया है, एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, बट हर एक क्वेश्चंस के अंदर छोटी छोटी थ्योरम के अंदर इसका बहुत ही अहम योगदान रहने वाला है। चलते चलते वाई आई आ जाएगा, चलते चलते ई आई आ जाएगा, cos theta one theta two theta three, ऐसी सिचुएशंस फील होगी, ऐसी सिचुएशंस आते ही हम कुछ ऐसा करेंगे। अब देखिए हम यहाँ ऐसे बोल सकते हैं A one is equal to, अब इसका कोई उठाव नहीं है, A one is equal to A vector cos theta one ऐसे भी बोल सकते हैं। फिर छोटी छोटी वैल्यू भी दे सकते हैं, हो सकता है थीटा वन के आगे हमें वैल्यू दे दे, तो यहाँ रख के A one is equal to क्या होगा, A two is equal to क्या होगा, A three is equal to क्या होगा। तो ये सब हमारे पास नए नए सिंबल्स हैं, लिखने का देखने का थोड़ा सा नजरिया बदला है, बाकी इस पेपर में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपके समझ में नहीं आएगा। समझ गए ना, देखने का नजरिया बदला है, आफ्टर पार्लर थोड़ा स्टाइल से बोले, उसे हमें सावधानी पूर्वक समझना है, ठीक है। तो उम्मीद है आपके ये ठीक ठीक इस टॉपिक का कॉन्सेप्ट ऐसे लगा होगा कि हाँ हम ऐसे शब्दों को काम में ले सकते हैं, है ना भाई, हम ऐसे शब्दों को काम में ले सकते हैं। और ये सारे के सारे इंडेक्स नोटेशन हैं, ये सारे के सारे हमारे पास क्या है, इंडेक्स नोटेशन है कि कैसे कैसे हमें Y I axis, Y one two axis, Y I three axis, ठीक है। अब सारा का सारा छोड़ो, अब आप एक नोट लगाओ, पर्सनल नोट। अब आप एक नोट लगाओ, वास्तव में हम इसे कैसे काम में लेंगे। पर्सनल का मतलब याद रखने वाला नोट है। एक तो आप ऐसे बोलोगे वाई आई एक्सिस, ठीक है, आई बताने की जरूरत नहीं है, वन टू एंड थ्री। दूसरा आप क्या लिखोगे भाई, E I vector. E I vector हमारे पास क्या है, यूनिट वेक्टर है। ये हमारे पास क्या है भाई, यूनिट वेक्टर है। यहां भी I is equal to क्या है, वन टू थ्री है। इसके अलावा आप क्या याद रखोगे, ए वेक्टर को। ए वेक्टर हमारे पास कैसे आएगा, A one E one vector plus A two E two vector plus A three E three vector plus A three E three vector. अब इसे सावधानी से देखिए, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं क्या, A vector is equal to A I E I vector. मैं लिखना भूल गया था भाई, पहले जहां बताया था, आप उसके जगह लिख सकते हो जहां आपने ये लिखा है ना A one E one vectors plus A two E two vectors plus A three E three vector, यहां आप ऐसा लिख सकते हो I is equal to one two three. फिर हमने क्या निकाला था, ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाला था, वो कितना आया था हमारे पास, रूट के अंदर A one square plus A two square plus A three square, है ना भाई, A one square plus A two square plus A three square. या आप इसको कैसे बोल सकते हो, इसको बोल सकते हो आप रूट के अंदर ए आई स्क्वायर, इसके अंदर ऐसे बोल सकते हो क्या, ए आई स्क्वायर नहीं, समेशन ए आई स्क्वायर, है ना, ऐसे तो फिर बाहर ही आ जाएगा ए आई। इसको हम क्या बोलेंगे, समेशन ए आई का होल स्क्वायर, यानी आई इज इक्वल टू एक बार वन रखा जाएगा, एक बार टू, समेशन का मतलब इसे प्लस में लेता हुआ आएगा, ठीक है। इसके अलावा आप याद रखोगे, देखो इसे हम ना हमने काम में लिया था इसको, इसको हमने ए लिख के काम में लिया था cos theta one, cos theta two, cos theta three के नीचे भाग देने पे। अरे देखो हमने ये निकाला था कि नहीं कि cos theta one है वो A one upon A vector है। तो आपने ये सोचा होगा कि आपने ये क्यों नहीं रखा, ये क्यों रखा, तो इस ए को आप दो बार गहरा कर दो, ठीक है। बुक में तो क्या इसे बोल्ड कर दिया ऐसे, तो ये ए आता है हमारे पास इसके नीचे, ठीक है। ऐसे लिखिए या आप ऐसे लिख लीजिएगा, ए वेक्टर मान लीजिएगा, तो आप इसे ऐसे मान लीजिएगा, डायरेक्शंस का साथ साथ रोल रहता है। तो cos theta one कितना आ जाएगा हमारे पास, ए वन अपॉन क्या आ जाएगा भाई, ए वन अपॉन रूट के अंदर A one square, A two square और ए थ्री स्क्वायर। ये मतलब आपको शॉर्टली याद रखने हैं, ठीक है। तो ऐसे हमारे पास इस Topic से रिलेटेड जो भी हमें छोटी छोटी बातें याद रखनी है वो बस यही है, ताकि आप इसे अच्छे से याद रख पाए, ताकि आप इसे अच्छे से याद रख पाए। और इसी को हम इंडेक्स नोटेशंस ऑफ वेक्टर बोलते हैं, इसी को हम इंडेक्स नोटेशंस ऑफ वेक्टर बोलते हैं। आप लिख सकते हो A one upon A vector, या आ जाएगा A one upon root A one square plus A two square plus A three square. लिखा हुआ है आपका, फिर से लिख लीजिए। थीटा टू में टू टू कर दीजिए, थीटा थ्री में यहाँ थ्री थ्री कर दीजिए, ठीक है भाई। कोस थीटा टू कर दीजिए और कोस थीटा थ्री कर दीजिए। इसको लिख लीजिए A two upon A vector, यहाँ ए टू नीचे सेम, और ऐसे ही आ जाएगा cos theta three, A three upon A vector, ठीक है। तो ये आज के इस Topic के अंदर पूरा का पूरा निष्कर्ष है। इस कंक्लूजन को या निष्कर्ष को आप ऐसा का ऐसा याद रखेंगे। कहने का मतलब तीन चार विशेष बातें हैं। हम चलते चलते ऐसे बोल सकते हैं कि ए वेक्टर है वो हमारे पास ए आई ई आई है, है ना, बिल्कुल सिंपल। आगे चल के पूरे यूनिटों की बात करें, इसी अकेले यूनिट की बात नहीं करें, first second third fourth fifth, यानी continuum mechanics के पूरे पेपर में कहीं भी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, कहीं भी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं। चलते चलते हम इस ई आई के वेक्टर लगा सकते हैं और ये पूरे पेपर में हमारे पास यूनिट वेक्टर रहने वाला है। ये हमारे पास पूरे के पूरे पेपर में यूनिट वेक्टर रहने वाला है, ठीक है। ये हमारे पास एंगल है, ये हमारे पास एंगल है, वाई आई एक्सिस है, वाई आई एक्सिस है। आई हमारे पास इंडेक्स नोटेशन को दर्शाता है, ऊपर वाला जो वेक्टर का डायरेक्शन है ये हमें वेक्टर को दर्शाता है। तो Topic हमारे पास यही था, बिल्कुल सिंपल था, घुमा फिरा के आप देख सकते हैं। जो मैंने ट्वेल्थ लेवल या बीएससी लेवल बताया था, बेसिक तो वही था, इसको एकदम से नया स्टैंडर्ड रूप दे दिया और कुछ इस तरह से लिख दिया और हमें लग रहा है कि हम एक अलग सी दुनिया में आ गए हैं। तो मूल उद्देश्य या मूल चीज़ें हैं वो ऐसी की ऐसी है, बस इसे हमने आर्टिफिशियली रिप्रेजेंट कर दिया कि कुछ कुछ ऐसे वर्ड आके ये हमारे इस तरह से दिखने वाला है। तो टोटल आपने देखा होगा इस लेक्चर्स के अंदर मैंने शुरुआत में ही बताया था कि ये वाला पेपर है हमारे पास से पहली नज़र में समझ में नहीं आएगा। तो अब देखिए हमने इसका नज़रिया बदल दिया है, तो ये दूसरी नज़र में आ गया है, बट हकीकत में क्या है ये आपको पता ही है। सिंपल चीज़ें हैं, लिखने का रुतबा बदल गया है और ये एडवांस लेवल है एमएससी का, तो यहाँ थोड़ा बहुत ऐसा होना भी चाहिए ताकि आप भी अच्छे से अपने आप को रिप्रेजेंट कर सके। ठीक है, तो ये हमारे पास एक सिंपल सा टॉपिक है। अब नेक्स्ट टॉपिक से नेक्स्ट लेक्चर से मिलेंगे कुछ और छोटे छोटे टॉपिक्स के साथ। एक, एक और लेक्चर चलेगा, बिल्कुल छोटा छोटा टॉपिक चलेगा, जिसके अंदर हम ऐसे स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड शब्दों में लिखते हुए आएंगे। तो दो लेक्चर्स के बाद हमारा मूल सिलेबस स्टार्ट होगा। तो यहाँ तक एक बार मैं इन सिंबलों के साथ छोड़ के जाऊंगा, पूरे पेपर में ऐसे कहीं भी इसे काम में लूंगा और साइड में गलती से बचने के लिए या असुविधा से बचने के लिए लिख देंगे इंडेक्स नोटेशन ऑफ वेक्टर्स। तो ये आप कहीं भी उठा के इनको शिफ्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो एक बार ये लेक्चर्स फिर से रिवाइज कीजिए और महसूस कीजिए और फिर कंक्लूजन निकालोगे पूरे टॉपिक का, तो लास्ट में बस इतना सा ही आएगा। और इसमें भी मेनली ये काम आएगा, ई काम आएगा और कहीं कहीं हमारे पास ये एंगल भी काम आ जाएंगे, कैसे हम प्रक्षेप या प्रोजेक्शन डालते हैं। ठीक है, तो बस अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर नंबर टू के अंदर।